हेलो दोस्तों, Paisanomics में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि Zerodha Me CNC में share kaise buy kare. यस दोस्तों, तो अभी तक आपने अगर Zerodha में अकाउंट नहीं ओपन किया हुआ है तो इसकी लिंक मैंने राइट हैंड साइड में मेंशन की है, तो आप उसको रेफर कर सकते हो। तो चलो आज का जो विषय हमारा कि Zerodha Me CNC order जो है CNC में कैसे बाय करें, इसकी शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आपको जो Zerodha का प्लेटफॉर्म है, Kite प्लेटफॉर्म है, जो मोबाइल एप्लीकेशन पे यूज़ किया जाता है, वो आपको पता होना चाहिए। अगर आपने वो नहीं गो थ्रू किया हुआ है तो सबसे पहले लिंक पे मैंने वो वीडियो मेंशन की है, Zerodha का डेमो जो है Kite एप्लीकेशन का दिया हुआ है, तो Zerodha का डेमो आप वहां से देख सकते हो। तो सबसे पहले आपको जब CNC में कोई भी स्टॉक ऐड करनी है, मतलब बाय करनी है, तो आपको वो स्टॉक को सर्च करनी पड़ेगी और आपके वॉच लिस्ट में पहले इसको ऐड करना पड़ेगा। तो फॉर एग्जांपल अगर वॉच लिस्ट की बात की जाए तो यहाँ पे ऊपर वॉच लिस्ट के ऑप्शन दिए जाते हैं और आपके जो स्टॉक्स है वो आपको यहाँ से सर्च करने पड़ते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम एडिशन करेंगे, कोई पर्टिकुलर स्टॉक को सर्च करके ऐड करेंगे, जैसे कि है बर्जर पेंट। तो बर्जर पेंट देखिए यहाँ पे ऑप्शन आ चुके हैं, एनएसई बीएसई दोनों ऑप्शन है। यहाँ पे आपको प्लस ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और ये हो जाएगा आपके वॉच लिस्ट में ऐड दोस्तों। तो इस तरीके से आपको वॉच लिस्ट में ऐड होने के बाद आपको इसको जो CNC में बाय करना है, राइट। CNC थोड़ा सा मैं यहाँ पे आपको विस्तार से बताना चाहूंगा। CNC मतलब होता है कैश एंड कैरी, राइट। तो कैश एंड कैरी मतलब क्या कि जितना कैश मेरे पॉकेट में पड़ा हुआ है वही मैं यहाँ पे निवेश करने वाला हूँ, मुझे कोई एक्स्ट्रा मार्जिन और लीवरेज का यूज नहीं करना है। इसके बेनिफिट क्या है, इसको आप लाइफ लॉन्ग इसको होल्ड कर सकते हो, आप कभी भी बेच सकते हो, आपको इसके ऊपर जो है वो डिविडेंड जो है आपको मिलेगा, ओके, आपको बोनसेस मिलेंगे, कॉर्पोरेट एक्शन जो भी आती है वो आपको मिलेगा, राइट, राइट इशू आएंगे वो आपको मिलेंगे। मतलब ये जो बेनिफिट है, ये सारे बेनिफिट आपको CNC order के, लेकिन इसके लिए आपको इसको लंबे समय के लिए होल्ड करना पड़ेगा, ये याद रखिएगा। तो जब हम CNC में बाय करते हैं तो सबसे पहले अपने अकाउंट में उतना पैसा अवेलेबल होना चाहिए जितने का आप स्टॉक बाय कर रहे हो। तो पहले प्रोसेस देखते हैं कि इसको बाय कैसे करते हैं। तो सबसे पहले आपको जो इसकी सिंबल है इसके ऊपर क्लिक कर देना है और उसके बाद इस तरीके से आपको बॉटम में विंडो खुलेगा, उसको अप साइड में जो है आपको खींचना है, राइट। जैसे आप उसको खींचोगे तो ये पूरी तरीके से एक्सपांड हो जाएगा। अभी बर्जर पेंट मुझे बाय करना है, मुझे अच्छा लगता है स्टॉक, जो भी मेरे पास न्यूज़ है, मैं जैसे आपको एक डेमो करके दिखा रहा हूँ, इसमें आपको ये बाय ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, राइट। जैसे आप बाय के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको बर्जर पेंट के दो रेट्स यहाँ पे बाय डिफॉल्ट जो सिस्टम है या फिर जो अपना एप्लीकेशन है बताएगा, इसमें एनएसई और बीएसई दोनों के रेट दिए गए हैं। तो बजर जैसे आप बीएसई एनएसई की बात करते हैं तो अगर बड़ा शेयर है, थाउजेंड रुपीज़ के ऊपर का शेयर है नियर अबाउट, जैसे अभी हम सेवन हंड्रेड का शेयर देख रहे हैं, तो उसमें आपको एक दो रुपये का डिफरेंस दिखता है और जितना रेट कम होगा उस हिसाब से दस पैसे का, पाँच पचास पचास पैसे का ऐसा डिफरेंस दिखेगा। बड़ा स्टॉक अगर होता है तो डिफरेंस थोड़ा सा बड़ा होता है, दो रुपया तीन रुपये का। लेकिन तो कंसर्न जो होता है खाली वॉल्यूम होता है, एनएसई में सबसे ज़्यादा वॉल्यूम होता है दोस्तों, तो आपको एनएसई को प्रेफर करना है। लेकिन अगर आपको रेट अच्छा मिल रहा है बीएसई में तो आप उसमें भी सेल कर सकते हैं, या फिर आपको कम रेट में जहाँ पे बाय मिल रहा है उस सेक्शन में आप बाय कर सकते हो। ओके, तो इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बनाने वाला हूँ कि एक दिन में आप एक एक्सचेंज में लेके दूसरे एक्सचेंज में नहीं बेच सकते, उसके लिए आपके पास डिलीवरी होनी चाहिए, तो उसके ऊपर हम बाद में उसके ऊपर चर्चा करेंगे। तो जब हम CNC की बाय करने का जब यहाँ पे हम देखेंगे कि मुझे कोई शेयर डिलीवरी में लेके रखना है, अच्छा लग रहा है, मुझे लग रहा है कि बर्जर पेंट ये थाउजेंड रुपीज़ तक जा सकता है साल भर में, तो मुझे सबसे पहले CNC ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, राइट। मुझे इसको डिलीवरी में लेना है और मेरे पास इतना सात सौ इकतीस रुपये अवेलेबल है क्या, ये मेरे अकाउंट बैलेंस में मुझे यहाँ पे चेक करना है, जो आपको यहाँ पे दिखेगा, राइट। अगर आपके पॉकेट में पैसा ही नहीं है तो आपको कोई अलाउ कैसे करेगा? ब्रोकर आपको थोड़ी फ्री में अलाउ करने वाला है, आपको ब्रोकर को पैसा देना पड़ता है। मतलब मैंने Zerodha के पास थर्टीन हंड्रेड रुपीज़ रखे हुए हैं, तो मैं यहाँ पे एक शेयर ले सकता हूँ और फिर ये शेयर लेने के बाद ही मैं वहाँ पे मैं उसका होल्डर बन सकता हूँ। तो जब ये प्लेटफॉर्म पे हम आते हैं तो आपको CNC पे क्लिक करना है और यहाँ पे दो चॉइसेस होती है, मार्केट और लिमिट ऑर्डर, राइट। तो बाय ऑर्डर जो है हमारी, ये अगर आपको ये मार्केट रेट में अगर बाय करना है, मतलब जो seven thirty one zero five चल रहा है इसके नियर अबाउट आपको ये मिल जाएगा अगर आप इसको मार्केट करते हो, राइट। ये ऑर्डर को अगर आप मार्केट करते हो तो जो नियर अबाउट जो रेट है इसका सेवन थर्टी वन के इसके आजू बाजू आपको मिलेगा। लेकिन अगर आपको लगता है कि मार्केट नीचे आ रहा है या maybe end of the day नीचे आ सकता है, तो आपको चॉइस चाहिए कि मुझे सेवन थर्टी वन में नहीं लेना है, मुझे कम रेट में लेना है, तो आप इसको लिमिट ऑर्डर में कर दीजिए और आपका जो रेट है उस हिसाब से आप इसको प्लेस कर दीजिए। जैसे मैं लेना चाहूँगा सेवन ट्वेंटी वन में, राइट, तो ये मेरी चॉइस हो गई, राइट। तो वो हिसाब से मैं ऑर्डर यहाँ पे मुझे करना पड़ेगा प्लेस। तो यहाँ पे आपको खाली कंफर्म क्या करना है, आपको दो तीन चीजें कंफर्म करनी है। सबसे पहले आपकी प्राइस, आपका CNC order और लिमिट ऑर्डर, राइट। उसके बाद जो है लास्ट ऑप्शन है ये डे ऑप्शन, इसमें आपको बाय डिफॉल्ट वो आएगा। डे ऑप्शन का मतलब होता है कि जब आप CNC में बाय कर रहे हो तो उसी समय जब ऑर्डर जाएगी तो वो एक दिन के लिए ही ऑर्डर वहां पे आपको अवेलेबल होगी, अदरवाइज वो एंड ऑफ the day three thirty के बाद कैंसिल हो जाएगी। ड्यूरिंग द मार्केट आवर्स अगर ये सेवन थर्टी वन का रेट आता है तो ही वो एग्जीक्यूट होगा, अदरवाइज वो कैंसिल हो जाएगी, राइट। तो इसके लिए आपके पास दूसरे ऑप्शंस भी है, जैसे जीटीटी भी ऑप्शन है जो यहाँ पे मेंशन किए गए हैं, इसके ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाई हुई है, वो आप लिंक में डिस्क्रिप्शन में लिंक उसकी मैंने मेंशन की है, देख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे यहाँ यहाँ तक आने के बाद आपको खाली स्वाइप टू बाय कर देना है, तो वो बाय हो जाएगा। और जैसे ही रेट आपका 721 अगर है तो ही वो बाय होगा, अगर नहीं आया तो ऑर्डर कैंसिल हो जाएगा। अगर बात की जाए कि मार्केट अगर हम बाय कर लेते हैं, एक एग्जांपल अभी लिमिट ऑर्डर के लिए एक मार्केट का ले लेते हैं। मार्केट अगर ऑर्डर में अगर हम इसको बाय कर लेते हैं दोस्तों, तो फिर ये आपके अकाउंट में इमीडिएट वहां पे पूल अकाउंट में, मतलब ब्रोकर के पूल अकाउंट में बाय आपको दिखेगा। डिलीवरी आने के लिए आपको टी प्लस टू, मतलब जिस दिन बाय किया उसके बाद दो वर्किंग डेज लगते हैं, उसके बाद आपके ये डीमेट अकाउंट में शो होता है। आप कहोगे सर मैंने CNC में आज लिया था और लेकिन मुझे एंड ऑफ the day नहीं दिख रहा है, तो वो डिलीवरी प्रोसेस होती है, उसको दो वर्किंग डेज लगते हैं दोस्तों, क्योंकि आप बाय कर रहे हो तो सामने वाला भी कोई CNC में बेचता है तभी जाके आपको डिलीवरीज मिलती है, तो वो भी आपको सेटलमेंट के लिए वहां पे रुकना पड़ेगा और तभी आप उसके ओनरशिप ट्रांसफर होगी। शेयर्स डिलीवरी में बाय और सेल करना मतलब आप ट्रांसफर कर रहे हो, आपने बेचा इसका मतलब किसी ने बाय किया, और आपने बाय किया इसका मतलब किसी ने उसको सेल आउट किया हुआ है, राइट। तो इस प्रकार जो है आपको CNC में शेयर बाय करना है दोस्तों। अगर आपको CNC में जो भी आप बाय कर रहे हो विथ स्टॉप लॉस और टारगेट आपको करना है, तो इसका वीडियो भी मैंने जीटीटी का मेंशन किया हुआ है, वो वहां पर डिस्क्रिप्शन में देख सकते हो। तो आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हो, आपकी फीडबैक जो भी आप मुझे दे सकते हो, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है, मैं और वीडियोस में उसके ऊपर बताऊंगा। और आज का वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you so much दोस्तों, have good day.